Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
Good morning all of you. मैं आपका हमारे चैनल Kautilya Study Zone में स्वागत करता हूं। आज हम इस कंप्यूटर क्लास में कंप्यूटर से related topic M S PowerPoint and short keys और इस टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चन आंसर डिस्कस करेंगे, जो आपके आने वाले हर एग्जाम में महत्वपूर्ण होंगे। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं कि एम एस पॉवर पॉइंट है क्या। तो एम एस पॉवर पॉइंट क्या हो गया, एक माइक्रोसॉफ्ट का ही पार्ट है। माइक्रोसॉफ्ट में इससे पहले हम दो पार्ट डिस्कस कर चुके हैं, एम एस वर्ड और एम एस एक्सेल डिस्कस कर चुके हैं। आज हम डिस्कस करेंगे एम एस पॉवर पॉइंट के बारे में। तो पॉवर पॉइंट क्या होगा, पॉवर पॉइंट प्रेजेंटेशन। पॉवर पॉइंट के अंदर क्या करते हैं हम, प्रेजेंटेशन बनाते हैं, स्लाइड्स बनाते हैं और स्लाइड के थ्रू अपना लेसन है वो या अपना जो भी टॉपिक होगा उसको हम डिलीवर करते हैं। तो हम बात करेंगे कि पॉवर पॉइंट प्रेजेंटेशन, प्रेजेंटेशन क्या होगा। एक पॉवर पॉइंट प्रेजेंटेशन स्लाइड्स का कलेक्शन होता है जिसके अंदर बहुत सारी स्लाइड्स होती है, जिसका उपयोग मौखिक प्रेजेंटेशन के लिए किया जा सकता है। यानी उन स्लाइड्स के ऊपर, यानी उन स्लाइड्स का उपयोग करके हम कोई भी मौखिक प्रेजेंटेशन दे सकते हैं। इसके बाद हम बात करें कि कौन सा प्रस्तुति, यानी अभी बात की हमने प्रेजेंटेशन आलेख ग्राफिक सॉफ्टवेयर है, तो कौन सा है, M S PowerPoint, Microsoft PowerPoint. फिर बात करें पॉवर पॉइंट के उपयोग क्या क्या हैं, तो पॉवर पॉइंट के उपयोग क्या होगा, एक दो बिजनेस के अंदर एप्लीकेशन प्रस्तुतिकरण, यानी अनुप्रयोग प्रस्तुतिकरण का स्लाइड तैयार किया जा सकता है। यानी अगर हम व्यवसाय यानी बिजनेस करते हैं तो उससे रिलेटेड कोई भी चीज़, कोई भी प्रोडक्ट के बारे में हमें जानकारी देनी है तो उसकी हम स्लाइड बनाकर समझाया जा सकता है। एनिमेशन द्वारा ग्राफिकल चीज़ों को तैयार करना, यानी एनिमेशन के द्वारा हम ग्राफिकल चीज़ें इस एम एस पॉवर पॉइंट में तैयार कर सकते हैं। सामान्य उपयोग के लिए आर्ट गैलरी के द्वारा कलात्मक स्लाइड, यानी इसके अंदर हम कलात्मक स्लाइड तैयार कर सकते हैं। व्यवसाय जगत में यानी बिजनेस में ट्रेनिंग देने के लिए, अगर हमें बिजनेस के अंदर ट्रेनिंग देनी है तो उसके लिए भी हम एम एस पॉवर पॉइंट का प्रयोग करते हैं। फिर बात करें कि एम एस पॉवर पॉइंट को बनाने में प्रयोग किया जाता है, क्या प्रयोग किया जाता है, प्रेजेंटेशन तैयार की जाती है। और प्रेजेंटेशन क्या होता है, स्लाइड्स का एक कलेक्शन होता है। एक प्रेजेंटेशन में स्लाइड को प्रस्तुत करने के लिए प्रयोग विशेष इफेक्ट को क्या कहते हैं, अगर हमें कोई विशेष इफेक्ट दिखाने हैं तो उसको हम क्या कहेंगे, ट्रांजिशन। और ट्रांजिशन क्या होता है, एक ऐसा शब्द है जिसका प्रयोग पॉवर पॉइंट स्लाइड्स के स्क्रीन पर आने के तरीके का वर्णन करने के लिए होता है। यानी अगर एक स्लाइड चल रही है उससे नेक्स्ट स्लाइड कैसे आएगी, यानी उसका जो तरीका होगा आने का, उसको हम क्या बोलेंगे, ट्रांजिशन।
POWERPOINT प्रेजेंटेशन के रन टाइम में जब एक स्लाइड से दूसरे स्लाइड में मूव करते हैं, यानी जब एक स्लाइड से दूसरी स्लाइड पर जाएंगे तो एक स्लाइड के जाने और उसकी दूसरी स्लाइड के आने का जो इफेक्ट दिखाई देता है वह स्लाइड ट्रांजिशन कहलाता है। यानी जिस जैसे वो स्लाइड एक स्लाइड गई है दूसरी स्लाइड आएगी, उसके अंदर जो इफेक्ट दिखाई देगा वो क्या कहा जाएगा, ट्रांजिशन। फिर बात करेंगे POWERPOINT में निम्नलिखित में कौन सा व्यू होता है। व्यू कौन सा होता है, स्लाइड सॉर्टर। स्लाइड सॉर्टर के द्वारा हम क्या करेंगे, स्लाइड्स को देख सकते हैं। स्लाइड सॉर्टर व्यू क्या होता है, अंतर्गत जब कोई भी प्रेजेंटेशन पूरी तरह से कंप्लीट हो जाता है, यानी जब हम प्रेजेंटेशन तैयार कर लेते हैं तब ये एक संपूर्ण झलक एक बार में दिखाता है, यानी एक बार में सारी की सारी स्लाइड्स को दिखा देता है। अगर हमें उसके अंदर एडिटिंग करनी है, डिलीटिंग करनी है, हमें उसके उसके अंदर एडिटिंग करनी है या उसको डिलीट करना है, तो आदि हम इसके द्वारा क्या करेंगे, स्लाइड सॉर्टर के दौरान कर सकते हैं। स्लाइड शो शुरू करने के लिए कौन सी कमांड का प्रयोग होता है, यानी अगर हमें स्लाइड तैयार कर ली हमने, उसके बाद हमें स्लाइड शो करना है, यानी स्लाइड्स को देखना है, तो हम उसके लिए क्या करेंगे, स्लाइड शो पे क्लिक करेंगे। एम एस पॉवर पॉइंट एक्सटेंशन, यानी एम एस पॉवर पॉइंट की जो भी फाइल हम तैयार करेंगे उस उसको सेव करेंगे। सेव करने के टाइम पे वो फाइल नेम के साथ उसकी जो एक्सटेंशन होगा वो क्या होगा, डॉट पी पी टी। कौन सा एक्सटेंशन होगा, डॉट पी पी टी। फिर हम बात करेंगे एम एस पॉवर पॉइंट के अंदर स्पेलिंग चेक करने के लिए शॉर्ट की कौन सी यूज करेंगे। अगर हमें उसके अंदर कोई स्पेलिंग चेक करनी है तो उसके लिए शॉर्ट की कौन सी यूज की जाएगी, एफ सेवन। कौन सी की यूज की जाएगी, एफ सेवन शॉर्ट की यूज करेंगे, जिससे उसके अंदर अगर कोई वो पूरे कंप्लीट स्लाइड की स्पेलिंग चेक कर देगा। फिर हम बात करेंगे एफ फाइव शॉर्ट की। एफ फाइव शॉर्ट की किस लिए यूज की जाती है, स्लाइड शुरू करने के लिए। यानी स्लाइड अगर हमारी हमारी कंप्लीट हो गई और हमें स्लाइड शो करना है तो स्लाइड शो करने के लिए किस की का यूज़ करेंगे, एफ फाइव का शॉर्ट की का यूज़ करेंगे। तो बिगिन से यानी पहली स्लाइड से वो स्लाइड शो शुरू कर देगा। POWERPOINT में ऐसा कौन सा फीचर है जिसमें जिसे प्रयोगकर्ता बहुत अधिक समय न खर्च करके सरल प्रस्तुति बना सकता है, यानी टाइम भी उसमें ज़्यादा नहीं लगेगा और एक आसानी से प्रेजेंटेशन बन जाएगी। तो कौन सा होता है, ऑटो कंटेंट विजार्ड। इस फीचर के अंदर हम आसानी से अपनी स्लाइड्स बना सकते हैं। फिर हम बात करते हैं कि एम एस पॉवर पॉइंट में कौन कौन सी short keys, M S PowerPoint के अंदर कौन कौन सी शॉर्ट की यूज होती है। तो control plus A, control plus A से क्या होगा, पूरी स्लाइड सेलेक्ट हो जाएगी, जितना उसके अंदर टाइप किया होगा सारी complete select all. Control plus A से क्या होगा, select all, complete text box, पूरा पूरा पेज क्या होगा, सेलेक्ट हो जाएगा। और कंट्रोल सी से क्या होगा, जितना हमने सेलेक्ट किया उसको हम क्या कर सकते हैं, कंट्रोल सी से कॉपी कर सकते हैं। कंट्रोल प्लस पी से क्या होगा, प्रिंट डायलॉग बॉक्स खुल जाएगा, यानी प्रिंट अगर हमें करना होगा तो उसके लिए control plus P short key use करेंगे, जिससे क्या होगा, प्रिंट डायलॉग खुल जाएगा। उसके बाद हम पेज सेटअप करके अपना प्रिंट निकाल सकते हैं। कंट्रोल प्लस एस करेंगे तो क्या होगा, सेव हो जाएगा। जो फाइल हमें सेव करनी होगी तो कंट्रोल प्लस एस करते हैं तो सेव हो जाता है। कंट्रोल प्लस वी, कोई भी चीज़ हम कंट्रोल सी यानी कॉपी करके लाए थे उसको अगर कंट्रोल वी कहीं पर भी पेस्ट करना है तो कंट्रोल वी ये शॉर्ट की यूज करेंगे। कंट्रोल प्लस जेड अंडू करने के लिए, जो भी पिछला परिवर्तन पीछे जो पिछले परिवर्तन या कार्य को अंडू करना है, जो भी हमने अभी चेंजेस किए हैं उसको अगर वापस जाना है तो क्या चीज़ करेंगे, कंट्रोल प्लस जेड करेंगे, जिससे क्या हो जाएगा, अंडू हो जाएगा। एफ फाइव हमें अभी हमने बात की, एफ फाइव क्या होगा, स्लाइड शो को पेश करना, यानी बिगिन से स्टार्ट से ही क्या करेगा, स्लाइड शो को स्टार्ट कर देगा। Control plus B, control plus B से क्या होगा, जो हमने टेक्स्ट को सिलेक्ट किया है उस कंप्लीट टेक्स्ट जो भी सिलेक्ट कर किया हमने उसको क्या कर देगा, बोल्ड कर देगा। कंट्रोल प्लस आई, जो हमने टेक्स्ट को सिलेक्ट किया उसको क्या कर देगा, इटैलिक्स कर देगा। कंट्रोल प्लस डी से क्या होगा, जो भी हमने सेलेक्ट किया है उस कम उसको क्या कर देगा, उसके डुप्लीकेट कॉपी बना देगा। कंट्रोल प्लस एफ क्या होगा, फाइंड डायलॉग बॉक्स खुल जाएगा। अगर हमें उस पेज के अंदर कोई भी चीज़ फाइंड करनी है तो control control plus F short key use करेंगे, जिससे क्या होगा, फाइंड डायलॉग बॉक्स खुल जाएगा। वहाँ पे हम कोई भी चीज़ टाइप करके उस पेज के अंदर उस चीज़ को सर्च कर सकते हैं। कंट्रोल प्लस जी, ये क्या होगा, ग्रिड्स और गाइड डायलॉग बॉक्स खोल देगा। कंट्रोल प्लस एच क्या होगा, रिप्लेक्स रिप्लेस डायलॉग बॉक्स खोल देगा। यानी कोई भी चीज़, कोई भी टेक्स्ट को अगर हमें किसी चीज़ के साथ रिप्लेस करना है तो कंट्रोल प्लस एच करेंगे और उसके थ्रू हम क्या करेंगे, कोई भी टेक्स्ट उसको रिप्लेस कर सकते हैं। Control plus M, control plus M करेंगे तो एक नई स्लाइड को डाल देगा वो। कंट्रोल प्लस एन करेंगे तो नई प्रेजेंटेशन खुल जाएगी। Control plus O open dialog box खोल देगा। कंट्रोल प्लस टी से क्या होगा, फॉन्ट डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा। Control plus left arrow, control के साथ अगर हम लेफ्ट एरो का यूज करते हैं तो कर्सर या शब्द को बाएं पिछले शब्द के आरंभ में ले जाना, यानी क्या करेगा, कर्सर या शब्द को क्या करेगा, बाएं यानी पिछले शब्द के आरंभ में ले जाएगा।
फिर हम बात करते हैं कंट्रोल प्लस राइट एरो। अगर कंट्रोल के साथ राइट एरो करेंगे तो अगले पेज, अगले शब्द के यानी जो नेक्स्ट वर्ड होगा उसके आरंभ में ले जाएगा। उसके बाद हम बात करेंगे control plus up arrow. Up arrow क्या करेगा, पिछले पैराग्राफ के आरंभ में कर्सर को ले जाएगा। कंट्रोल प्लस डाउन एरो, अगर कंट्रोल के साथ हम डाउन एरो का यूज करते हैं तो अगले पैराग्राफ के आरंभ में ले जाएगा। इसको ले जाएगा कर्सर को। कर्सर को क्या करेगा वो अगले पैराग्राफ के स्टार्टिंग में ले जाएगा। शिफ्ट प्लस लेफ्ट एरो, अभी हमने बात करी कंट्रोल के साथ, अगर हम शिफ्ट के साथ लेफ्ट एरो यूज करते हैं तो पिछले पत्र को चयनित करना, यानी पिछला जो होगा, पिछले जो वर्ड होंगे उनको क्या कर देगा, सिलेक्ट कर देगा अगर शिफ्ट के साथ लेफ्ट एरो यूज करेंगे तो। और अगर शिफ्ट के साथ राइट एरो यूज करेंगे तो अगला जो वर्ड होगा जितने भी उनको सबको क्या करेगा वो सिलेक्ट कर देगा। और शिफ्ट के साथ अगर होम की यूज करते हैं तो वर्तमान पंक्ति के प्रारंभ में कर्सर को ले जाकर टेक्स्ट को सिलेक्ट कर देगा, यानी उस जो भी लाइन होगी उसके आरंभ में चला जाएगा और उसको टेक्स्ट को सिलेक्ट कर देगा। शिफ्ट के साथ एंड की यूज करेंगे तो वर्तमान पंक्ति की यानी जो प्रेजेंट लाइन है उसके अंत में कर्सर को ले जाकर टेक्स्ट को चयनित कर देगा, यानी सिलेक्ट कर देगा। एफ आई ये हम बात कर चुके हैं स्लाइड शो को देखने के लिए। एफ सेवन क्या होगा, स्पेलिंग चेक करने के लिए। इसके, इसके अलावा स्लाइड शो के दौरान प्रयोग होने वाली कुछ अन्य कीज हैं, जैसे स्पेस बार। स्पेस बार क्या होगा, अगले स्लाइड या अगले एनिमेशन पर जाना या mouse click. Number plus enter, number key के साथ अगर एंटर यूज करते हैं तो सही किसी भी संख्या के स्लाइड पर हम जा सकते हैं। बी का यूज करेंगे, बी की ओनली, तो स्लाइड शो को पॉज करना, ब्लैक स्क्रीन प्रदर्शित करना, यानी उस स्लाइड शो को क्या करेगा वो पॉज कर देगा और एक ब्लैक स्क्रीन दिखा देगा। फिर से शो को अगर आराम करना है तो आप इस बी को ही दोबारा प्रेस करेंगे तो क्या होगा, दोबारा से स्लाइड स्टार्ट हो जाएगी। और डब्लू की तो स्लाइड शो को पॉज करना और वाइट स्क्रीन को, अगर वाइट स्क्रीन दिखानी, पॉज बी से क्या होता है, पॉज होने के बाद ब्लैक स्क्रीन आ जाती है, वाइट से क्या होगा, पॉज होने के बाद वाइट स्क्रीन आ जाएगी। शो को पुनः आराम करना है तो क्या करेंगे, डब्लू को ही दोबारा से प्रेस कर देंगे। एन से क्या होगा, एन की से अगले स्लाइड या अगले एनिमेशन पर जाने के लिए, पी से पिछले स्लाइड या पिछले एनिमेशन पर जाने के लिए। स्केप की से क्या हो जाएगा, स्लाइड शो क्या होगा, समाप्त कर देगा, एंड कर देगा, स्लाइड शो क्या होगा, सारा का सारा खत्म हो जाएगा। और टैब बटन से क्या होगा, स्लाइड शो में अगले हाइपरलिंक पर, अगर हाइपरलिंक पे जाना है तो क्या होगा, टैब बटन। शिफ्ट के साथ अगर टैब को यूज करते हैं स्लाइड शो में पिछले हाइपरलिंक पर हम चले जाएंगे। इसके अलावा बात करते हैं कंट्रोल प्लस राइट एरो। ये हम देख चुके हैं कि कर्सर को अगले शब्द या दाएं या अगले शब्द के आरंभ में ले जाना। अगर राइट एरो करेंगे तो जो उससे नेक्स्ट होगा उसके शुरू में ले जाएगा कंट्रोल के साथ। अगर डाउन एरो करेंगे तो कर्सर शब्द को पैराग्राफ के अंत में यानी अगले पैराग्राफ के आरंभ में ले जाएगा। कंट्रोल प्लस अप एरो करेंगे तो कर्सर या शब्द को क्या होगा, पंक्ति या पैराग्राफ के आरंभ में ले जाना। कंट्रोल प्लस डेल की यानी डिलीट की अगर यूज करते हैं तो कर्सर के दाहिने शब्द को क्या करेगा, डिलीट कर देगा। कर्सर जहाँ भी होगा उसके जो दाएं शब्द रहेगा उसको क्या करेगा, डिलीट कर देगा। अगर हम कंट्रोल के साथ डिलीट की यूज करते हैं। कंट्रोल के साथ बैक स्पेस यूज करते हैं तो कर्सर के जो बाएं शब्द होगा उसको क्या करेगा, वो डिलीट कर देगा। कंट्रोल प्लस एंड की यूज करेंगे कर्सर को दस्तावेज के अंत में यानी जो भी डॉक्यूमेंट होगा उसके लास्ट में ले जाएगा। कंट्रोल प्लस होम से क्या होगा, जो भी डॉक्यूमेंट है उसका बिल्कुल आरंभ में आ जाएंगे। कंट्रोल प्लस स्पेस बार से क्या होगा, हाईलाइटेड टेक्स्ट को डिफ़ॉल्ट फॉन्ट के रूप में रीसेट कर देगा। कंट्रोल प्लस एफ वन यह टास्क पेन, जो टास्क पेन होगा उसको ओपन कर देगा। Alt plus control plus F two अगर ये यूज़ करते हैं यह नए डॉक्यूमेंट को ओपन कर देगा। शिफ्ट प्लस इंसर्ट की यूज़ करते हैं तो पेस्ट करने का कार्य करता है। कोई भी चीज़ हम कॉपी करके लाए अगर उसको पेस्ट करना होगा तो शिफ्ट प्लस इंसर्ट कर सकते हैं। एफ ट्वेल्व को होगा सेव एज करने के लिए, किसी नए नाम से या नई जगह अगर फाइल को सेव करना है तो F twelve. Alt plus shift plus D जो भी प्रेजेंट में डेट होगी उसको डाल देगा। एल्ट प्लस शिफ्ट प्लस अगर टी यूज करते हैं तो जो प्रेजेंट में टाइम चल रहा होगा उस टाइम को क्या करेगा, इंसर्ट कर देगा। नंबरिंग वर्तमान डिफ़ॉल्ट के आधार पर प्रत्येक पंक्ति या पैराग्राफ को श्रेणीबद्ध संख्या यानी वन टू थ्री ऐसे नंबरिंग कर देगा। डिक्रीज इंडेंट्स यह फॉर्मेटिंग टूल बार का टूल है जो बाएं मार्जिन हाशिए को घटाता है, जो बाएं पर मार्जिन होगा उसको कम कर देगा। इंक्रीज इंडेंट्स क्या होगा, यह फॉर्मेटिंग टूल बार का टूल है जो बाएं मार्जिन को बढ़ा देगा। कंट्रोल प्लस यू क्या होगा, जो भी हमने टेक्स्ट को सिलेक्ट किया होगा उसको सारे को क्या कर देगा, अंडरलाइन कर देगा। कौन, control plus U. Control plus W क्या होगा, प्रेजेंटेशन उसको क्लोज करने के लिए, बंद करने के लिए। कंट्रोल प्लस वाई पिछले एंटर किए गए कमांड को दोहराने के लिए। होम, होम की से क्या होगा, टेक्स्ट की वर्तमान लिखी जाने वाली पंक्ति के आरंभ में कर्सर को ले जाएगा। एंड की, एंड की से क्या होगा, टेक्स्ट की वर्तमान लिखी जाने वाली पंक्ति यानी जो वर्तमान में टेक्स्ट जहाँ लिखना है उसकी जो प्रेजेंट में लाइन चल रही है उसके बिल्कुल अंत में ले जाएगा। कंट्रोल प्लस एंड की अगर यूज करेंगे तो जो भी हमने जो भी हमने प्रेजेंटेशन बनाई है उसके लास्ट में ले जाएगा। पेज अप, पेज अप से क्या होगा, पिछले स्लाइड पर जाने के लिए। पेज डाउन नेक्स्ट स्लाइड पर जाने के लिए। कंट्रोल प्लस लेफ्ट एरो अगले शब्द के आरंभ में कर्सर को ले जाने है। कंट्रोल प्लस लेफ्ट एरो से क्या होगा, जो नेक्स्ट शब्द होगा उसके आरंभ में ले जाएगा। तो आज हमने बात की एम एस पॉवर पॉइंट और उससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चन आंसर डिस्कस किए और शॉर्ट कीज को डिस्कस किया। आज के लिए इतना ही। अगर हमारा वीडियो पसंद आए तो उसको लाइक एंड शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.